Hello Friends, Welcome to Literary Love चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें साथ ही अब आप हमें Facebook पे भी follow कर सकते हैं Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous playwright और poet William Shakespeare की एक sonnet के बारे में जिसका नाम है They That Have Power To Heart इसे sonnet 94 के नाम से भी जाना जाता है और ये इनकी बहुत ही एक famous sonnet है इसे 1590s के करीब लिखा गया था मगर इसे published 1609 में किया गया है चुकि ये poem एक Elizabethan sonnet है इसलिए इसकी 14 lines, 3 quartrains यानि 4 line stanza और 1 couplet यानि 2 line stanza में बाटी गई है साथ ही इसकी rhyming scheme है A, B, A, B, C, D, C, D, E, F, E, F, G, G Friends, इस poem की theme है behavior यानि कैसे आपका जो behavior है अपने equals या अपने infidiors के तरफ वो आपकी personality को decide करता है ये poem Shakespeare की fair youth sequence में से belong करती है Friends, William Shakespeare एक Elizabethan poet, dramatist, essayist और actor थे उनका जन्व हुआ था 26 April 1564 में और उनकी death हुई थी 23 April 1616 में अपनी पूरी lifetime में उन्होंने 37 plays और 154 sonnets लिखे हैं और उनके plays और sonnets आज भी उतने fresh हैं, उतने ही popular हैं और इसलिए वो बहुत सारे colleges और schools में पढ़ाये जाते हैं तो चलिए Friends, अब इस poem पर आते हैं और इसे read करके समझने की कोशिश करते हैं They that have power to hurt and will do none यानि वो लोग जिनके पास इतनी ताकत है कि वो दूसरों को hurt कर सकते हैं, उन्हें चोट पहुसा सकते हैं लेकिन वो ऐसा नहीं करेंगे Will do none, यानि वो अपनी ताकत का इस्तिमाल कर दूसरों को चोट नहीं पहुँचाते हैं That do not do the thing they most do show यानि वो लोग जिनने देख कर हमें उनकी पावर के बारे में पता चलता है उनकी पावर जो है वो शो होती है कि वो कितने पावरफुल हैं लेकिन फिर भी वो अपनी पावर का use नहीं करते जो चीज उनकी सबसे जादा दिखाई देती है जो खूबी दिखाई देती है उसका वो use नहीं करते हैं यानि वो लोग जो दूसरों को move करते हैं उन्हें प्रेड़ित करते हैं उन्हें आगे बढ़ने के लिए force करते हैं बगर खुद कभी move नहीं करते बिल्कुल still रहते हैं यानि वो unmoved है एक बार उन्हें कुछ decide कर लिया तो उन्हें decide कर लिया cold यानि उन्हें दूसरों की feeling से ज़ादा फर्क नहीं पड़ता है and to temptation slow यानि कि वो किसी तरह की लालच में नहीं आते हैं उनका decision final होता है एक बार जो decide कर लिया उन्होंने उसके बाद वो अपने decision से पीछे नहीं हटते हैं यानि एक तरह से कहें तो जो लोग बहुत motivated होते हैं और बहुत strong will के होते हैं उनके बारे में यहाँ पर poet बात कर रहे हैं they rightly do inherit heaven's graces यानि ऐसे लोगों पर heaven की स्वर्ग की जो भी blessings होती हैं उन पर बरसाई जाती हैं वो उन blessings के असली हगदार होते हैं and husband natures riches from expense और जो nature की riches होती हैं जो nature से हमें gifts मिलती हैं उनको वो बचाते हैं expense होने से यानि बरबाद होने से वो एक तरह से nature की help करते हैं उन्हें heaven से जो gifts मिली होती है उसका use करते हैं वो nature को बचाने के लिए यानि बहुत ही जादा अच्छी खूबिया होती है उन लोगों में जो उनकी strong will होती है वो उन्हें nature के God के और close ले आती है यानि वो अपने facial expressions को control कर सकते हैं वो उनके उपर अपना पूरा हक रखते हैं जो भी वो feel करते हैं उनके thought और emotions वो उनके चहरे पर नजर नहीं आते हैं others but stewards of their excellence जबकि बांकी सभी जो लोग होते हैं जिनमें ये strong will की quality नहीं होती है वो बस अपने emotions को अपने चहरों पर दिखा देते हैं बस सर्फ करते हैं अपने emotions को कोई भी उनकी emotions को उनके चहरों से पढ़कर समझ सकता है अब friends यहाँ इस next टैंजा में poet एक तरह से change हो रहे हैं एक strong willed person से वो एक flower के experience को बता रहे हैं The summer's flower is to the summer sweet यानि गर्मी के मौसम में खिलने वाला fool वो बहुत ही sweet होता है गर्मी के मौसम के लिए बड़ा पसंद करता है Though to itself it only live and die जबकि जो flower होता है वो अपने बारे में सिर्फ इतना ही सोचता है कि उसे अपनी जिन्दगी जीनी है और फिर मर जाना है उसे अपनी qualities के बारे में अपनी खूबियों के बारे में कोई interest नहीं होता But if that flower with base infection meet यानि अगर उस flower में किसी तरह का कोई बहुत ही गहरा infection हो जाए वो फूल धीरे धीरे खराब होने लगे सडने लगे The basest weed outbraves his dignity तो जो सबसे बेकार weed है, weed का मतलब होता है जंगली पौधा तो जो सबसे बेकार जंगली पौधा होता है, वो भी उस flower से ज़ादा खूबसूरत लगता है उसकी dignity ज़ादा होती, उसकी इज़त ज़ादा होती है क्योंकि किसी को भी एक खराब सड़ता हुवा fool पसंद नहीं आएगा जंगल ज़ादा पसंद करेंगे लोग उस सड़ते हुए fool के मुकाबले क्योंकि वो बहुत ही ज़ादा disgusting हो जाता है For sweetest things, turn sourest by their deeds यानि कि जो चीजें हमें सबसे ज़ादा पसंद होती है जो हमारे लिए सबसे ज़ादा sweet है वो भी अपनी हरकतों के कारण हमें बुरी लगने लगती है, ना पसंद आने लगती है Lilies that fester smell far worse than weeds और इसका सबसे अच्छा example है एक lily का flower जो कि यूँ तो सबको बहुत ही ज़ादा पसंद आता है लेकिन जब वो fool सर जाता है तो जो उससे बद्बू आती है वो किसी भी जंगली पौदे की बद्बू से भी ज़ादा बुरी होती है और ऐसे सरते हुए fool को कोई भी अपने पास नहीं लाना चाहता यहाँ पर यह poem खत्म होती है poem में poet ने एक बहुत ही simple बात को explain किया है कि आपको लोग पसंद तभी करेंगे अगर आपका behavior अच्छा होगा अगर आप दूसरों को एक गलत तरीके से treat करेंगे तो वो आपसे दूर रहना चाहेंगे चाहें आप में कितनी ही और अच्छी qualities क्यों नहूं लेकिन आपका behavior आपकी सभी qualities को decide करता है तो friends यह थी William Shakespeare की sonnet They that have power to hurt